hello everyone, आप लोगों का फिर से स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो आज का हमारा क्या टॉपिक है, मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया है कि उसके बाद बहुत सारी क्वालिटी की मांग होने लगी, तो उससे बहुत सारी प्राइवेट क्लब बनी। तो कुछ क्लब है, उनमें से पहला नाम है Jacobin club. अब देखिए Jacobin club का नाम कहाँ से आया, ये मैं पहले इसका इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ कि इसमें मेंबर्स कौन थे, लीडर्स कौन थे, नाम कहाँ से आया, ये सब चीज़ में मैं डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहला नेम फ्रॉम, नेम इसका कहाँ से आया? नेम आया इसका कॉन्वेंट ऑफ Jacobin Paris, यानी कि Jacob in Paris, Jacob in Paris यहाँ पर एस टी होगा। तो सेंट जैकोब जो थे वो पेरिस में थे, वहाँ से इसका नाम लिया गया है। और फिर उसके बाद बात करते हैं इसके मेंबर्स कौन-कौन थे, यानी कि Jacobin club के मेंबर्स कौन-कौन थे। सबसे पहले मतलब वो मेनली कहाँ से आते थे, जो कि उसके मेंबर थे वो कहाँ से आते थे, कौन से सेक्शन ऑफ सोसाइटी से आते थे। तो आते थे less prosperous section of society से आते थे, यानी कि पुअर, यानी कि जो गरीब लोग। अब यहाँ पर सब गरीब नहीं होते थे, मेनली जो भी, अ, वहाँ के मेंबर्स हैं वो less prosperous section of society से आते थे, यानी कि पुअर सोसाइटी से आते थे। मैंने ये समझ लिया हमने। अब देखिए इसके लीडर्स कौन थे। लीडर्स नहीं, यहाँ पर लीडर होगा क्योंकि उसके एक लीडर थे, उनका नाम था मैक्सिमिलियन रॉबिस्पायर। उनका नाम था मैक्सिमिलियन रॉबिस्पायर। ये नाम आपको आगे काम देगा। तो उसका क्या नाम था? उसका नाम था मैक्सिमिलियन रॉबिस्पायर। अब हमने इतना समझ चुकी है, अब हम लोग जानेंगे इसके ड्रेस कोड के बारे में। जो इसका ड्रेस कोड है उसके बारे में जानेंगे। तो इसका ड्रेस कोड था कैसा? जो इनका ड्रेस कोड है वो था एक लॉन्ग स्ट्रिप्ड ट्राउज़र, यानी कि लॉन्ग स्ट्रिप्ड ट्राउज़र का मतलब क्या होता है, यानी कि जो, उम, उनके जो ट्राउज़र है जो उनके ट्राउज़र उसमें लॉन्ग स्ट्रिप होते थे, उसमें लॉन्ग स्ट्रिप होते थे, ऐसा ट्राउज़र वो पहनते थे। तो उनका ड्रेस कोड तो आपको समझ में आ गया होगा, जो कि है लॉन्ग स्ट्रिप ट्राउज़र। और जो मेंस थे ना वहाँ के, जो कि मेंस थे, वो क्या पहनते थे? वो पहनते थे रेड कैप। रेड कैप क्यों पहनते थे? रेड कैप इसलिए पहनते थे क्योंकि शो करने के लिए, लिबर्टी को शो करने के लिए वो लोग रेड कैप पहनते थे। कौन सा कैप? रेड कैप। क्या शो करने के लिए? लिबर्टी। और जो उनका ड्रेस था ना, उनको सैंड क्लॉथ्स भी कहते थे। अब सैंड क्लॉथ्स का मतलब क्या होता है? नी ब्रीचेज। नी ब्रीचेज होता है सैंड क्लॉथ्स का मतलब। अब नी ब्रीचेज क्या होती है? आपने देखी होगी लॉन्ग बूट्स जो होते हैं उसे ही नी ब्रीचेस कहते हैं। जो लॉन्ग बूट्स होते हैं जो कि आपके चैप्टर में फोटो में होगा, तो नी ब्रीचेस उसी को कहते हैं जो लॉन्ग बूट होते हैं ना, लॉन्ग बूट्स होते हैं, उन्हें ही नी ब्रीचेस कहते हैं। तो आपको Jacobin club के बारे में तो इतने बातें समझ में आ चुकी होगी। पहला नाम कहाँ से आया? Convent of S T Jacobin Paris. Members कौन थे? Mainly from less prosperous society, यानी कि पुअर्स। लीडर्स कौन थे? लीडर थे मैक्सिमिलियन रॉबिस्पियर। उनका ड्रेस कोड क्या था? उनका ड्रेस कोड था लॉन्ग स्ट्रिप ट्राउज़र, है ना। और वो क्या पहनते थे? वो पहनते थे रेड कैप। क्या शो करने के लिए? लिबर्टी शो करने के लिए। और वो, वो जो कपड़ा पहनते थे, यानी कि वो जो ड्रेस पहनते थे, उसको सैंड क्लोथ्स भी कहते थे। उसका मतलब होता है विदाउट नी ब्रीचेज। यहाँ पर नी ब्रीचेज नहीं होगा, यहाँ पर विदाउट नी ब्रीचेज होगा। यानी कि विदाउट नी ब्रीचेज का मतलब हो गया कि जो अमीर लोग होते थे ना, वही पहनते थे लॉन्ग बूट्स। तो ये लोग थे थोड़ा से less prosperous section of society से थे, तो ये लोग विदाउट नी ब्रीचेज का पहनते थे अपने आप को थोड़ा सा डिफरेंट दिखाने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा अपने दोस्तों के साथ। Thank you.